तो आज पिर एक बार आ गया हूँ आप सभी की प्रॉब्लम्स का solution लेके और आप सभी के precious time को save करने के लिए आज का जो topic लेकर आया हूँ उसका नाम है Seng Typeform Responses to Discord क्या कर रहे हैं हम Typeform से जो भी details हमें मिल रही हैं उन्हें automatically Discord के एक channel पे sign कर रहे हैं Discord हमारा एक communication के लिए बहुत ही अच्छा application है और हमारा Typeform Form submission के लिए के application है मैंने Typeform का use किया है आप Google Form, Jot Form, etc. का भी use कर सकते हैं तो automation की help से क्या हो रहा है Typeform में जैसे ही new entry हुई automatically Discord के channel पे एक message जो है send हो गया आप बोलेंगे इसका use कहा पे आएगा तो use case बता देता हूँ मान लीजे कि आपकी कोई company है और उससे related आपने एक form create किया है कि जब भी कोई interested हो तो इस form को fill कर दे अब जो भी उस form को fill करता है तो आप वो data collect करते हो देन जो आपकी team बैटी हुई है discord की उपर जो आपने तीन चाल लोग की team hire करके रखी है देखने के लिए जो भी lead जा रही हो उनसे connect करने के लिए उनसे बात करने के लिए आप उन तक इस lead को forward करते हो कि इस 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 इनसान ने यह form fill किया इसका यह whatsapp number है इसका यह email address है आप लोग इससे बात करो तो यहाँ आपका time जा रहा है यहाँ से lead collect करने में और वहाँ forward करने में तो यह time मैंने खतम कर दिया है आपका involvement ही नहीं रहेगा जैसे ही आपके type form के अंदर कोई new entry होगी तो automatically discord के उस channel की उपर जहाँ पे आपकी team मौझूद है उन लोगों को एक message मिल जाएगा के यह new lead generate होई है इनका यह email address है इनका यह phone number है जिससे की वो लोग उनसे सीधे connect कर लेंगे यह मैंने एक example दिया है और भी कई सारे examples हो सकते हैं जिससे आप इस automation को relate कर सकते हैं तो इस automation को कैसे करोगे पूरी की पूरी steps पूरी की पूरी process अभी करके दिखाता हूँ अपनी screen पर ओके सबसे पहले हम अपने browser में type करेंगे pably.com प्रेस enter तो यह है pably.com के official website देन अब हम click करेंगे sign up free पे अपना account एकदम free में बनाने के लिए मैं अपना account already बना चुका हूँ that's why मैं click करूँगा sign in पे first option आएगा pably connect का click करेंगे access now पर access now पे click करने के बाद open हो जाएगा pably connect का dashboard right hand side में create workflow का option एक click करूँगा then अभी मैं अपने workflow को एक नाम दे दूँगा मैं नाम दे देता हूँ type form to discord okay मैंने नाम दे दिया type form to discord आप जो नाम चाहें वो नाम दे सकते हैं एक important बात इस वीडियो के description box में आपको एक link मिल जाएगा जो की होगा ऐसी workflow का आपको जाना अस link पे click करना और आप भी ये same workflow अपने account में यूज कर पाऊगे वो भी एकदम free में workflow को नाम देने के बाद मेरे सामने दो windows आ गई trigger action दोनों ही काफी important role play करती है integration में trigger means when this happens जब भी ऐसा हो action का मतलब do this ऐसा कर दो topic क्या है हमारा हम चाहते हैं कि हमारे type form में जब भी कोई new entry हो कोई आके form को fill करे तो automatically discord के एक channel पे message send हो जाए एक notification send हो जाए जिससे की मेरी team जो महाँ पे मौझूद हो उसको पता चल जाए ठीक है so trigger application में सबसे पहले मैं choose करूँगा type form को search करके मैंने choose कर लिया type form को then trigger event मैं choose करूँगा new entry को then connect पे click करूँगा connection बनाने के लिए उसके बाद add new connections पे then connect with time form पे उसके बाद यह मुझसे मांगेगा access नीचे scroll करके accept पे click करके इसको access दे दूँगा don't worry pably connect is 100% safe authorization successful हो गया और मेरा type form अभी successfully connected है pably connect से then form यहाँ पे first field आई है तो यह मुझसे पूछ रहा है किस form को select करना चाहेंगे तो मैं चाहूँगा यह lead form जो है कुल 3 forms है मेरे पास event form php form और lead form तो मैं चाहता हूँ यह lead form जो है इस form को जब भी कोई fill करे तो automatically discord के चैनल पर message send हो जाए ठीक है तो मैंने इसलिए choose कर लिए lead form को then click कर दूँगा save and send test request पे तो यहाँ पे show करने लगेगा waiting for response means अभी उस form को जब भी कोई fill करेगा तो उसकी details पैबली connect के पास capture हो जाएंगी तो हम share पे click करके जो है इस form को एक new tab में open करते हैं then एक नए नाम और email address के साथ इस form को fill करेंगे then check करेंगे पैबली connect data capture करता है या नही get in touch पे click किया मान लीजिए कि मैं कोई Gary Mondo नाम का इंसान हूँ और जो मेरा email address है वो है Gary Mondo 6778.com और जो मेरा phone number है 126696369 यह मेरा phone number है submit कर देता हूँ ठीक है यहाँ पे हमारा form जो है successfully submit हो गया चलके check करते है पैबली connect के पास इसकी details पहुँची है या नहीं ओके सो यहाँ पे अभी तक details नहीं आई है थोड़ा सा wait करेंगे yes तो यहाँ पे 2 second 2-3-4 second के बीच में हमारे पास details collect हो गई है form की okay response रेसीव दो गया जैसा कि मैंने नाम फिल किया था Gary Last name Mondo email address Gary Mondo 6778.gmail.com phone number हमारा 1269-366-913 तो सारी की सारी details मेरे पास capture हो गई है means अभी मैंने successfully integrate कर दिया type form को पैबली connect से integrate करने के बाद अब मैं पैबली connect को order देता हूं कि आप discord के channel पे message send कर दीजे तो मैं क्या करूंगा second application में obviously सी बात discord को choose करूंगा search कि discord को choose कर लिए then action event में send channel message है ना क्योंकि एक channel message ही send करने वाले then connect पे click करूंगा connection बनाने के लिए so जैसा कि आप देख रहे है connected है मेरा discord क्यूंकि मेरा discord already login था that's why मुझे connection में कोई problem ने आई आई आप भी connection बनाने से पर यहाँ पे आप अपना बिलकुल देख लीजे make sure कर लीजे आपका अकाउंट login है या नहीं so login होने के बाद सबसे first जो field आई यह वाई यह वैबुक url की यहाँ पे बोल रहा enter your webhook url तो क्या करना है यहाँ पे अगर आपको समझ में नहीं आता तो इस पे क्लिक करेंगे तो आप यह बिलकुल आपको बताएगा कि आपको क्या करना है पैबली करना है सारी डीटेल्स हमें बताता है images के द्वारा बताएगा ठीक है सबसे पहले हमें login करना है discord account को server settings पे जाना है हैना settings पे जाना है server settings का यह option है इस पे जाना है इंटीग्रेशन पे क्लिक करना है create webhook पे क्लिक करना है और यहाँ पे आके webhook को लगा देना है simply ठीक है मैं नाम दे देता हूं type form type form नाम दे देता हूं type form integration ठीक है मैंने webhook को नाम दे दिया type form integration then यहाँ पे copy webhook को clear you have unsaved changes ठीक है तो copy webhook url पे click करके webhook url को copy कर लूँगा so save changes पे click कर दूँगा उसके बाद यहाँ पे save हो गई है successfully webhook url ठीक है आ जाता हूं अपने पैबली आपके लिए मैं एक काम करता हूं एक new webhook url आपको जो है बना के दिखा देता हूं इसको मैं delete कर देता हूं पुरानी वाली webhook को create webhook पे click किया ठीक है then यहाँ पे मैं webhook url को save कर देता हूं तो webhook url successfully save हो गई है आ जाता हूं पैबली कनेक्ट पर यहाँ पे उस webhook url को paste कर देता हूं जो हम वहां से copy करिये then आ जाता हूं मैसेज पे तो मैसेज में एक simple message भीजूँगा new lead generated ठीक है new lead generated इसके बाद enter दूँगा lead का name name नहाँ पे नाम मैप कर दूँगा blank field पे click किया तो यहाँ पे नीचे type form का option आया यहाँ से नाम सर्च कर दूँगा Gary space day के Monroe ठीक है Gary Monroe नाम है then जो email है email का email की field डालूँगा email तो यहाँ पे email मैप कर दूँगा ठीक है यह रहा email ठीक है इसके बाद map कर दूँगा मैं phone number यहाँ पे लिखूंगा पहले phone number map करना ज़रूरी है जो मैं manually है जो लिख रहा हूँ न यह हर message में same रहेगा और जो मैं map कर रहा हूँ वो form submission के according change होता जाएगा ठीक है तो यहाँ पे मैंने click किया blank field पे नीचे option आया यहाँ पे क्या phone number मुझे map करना है तो phone number सर्च कर लेता हूँ क्योंकि काफी तादा data scrolling करते हूँ time निकल जाएगा यह रहा phone number map कर देए ठीक है बस इतना सा है मैं message sign करने वाला हूँ अभी कोई भी message नहीं है यहाँ पे लास्ट message जो है बहुत पुराना है यह ना साथ का है दो है दूसरे महीने February का है साथ February का है ठीक है तो अभी मैं क्या आता हूँ इदर और click करता हूँ 7 sentence request पे देन हम चल के चेक करेंगे डिस्कॉर्ट के चैनल पे कोई message आता है या नहीं है ना यहाँ यहाँ पे जैसा कि आप देख रहा है response received हो गया है चल के चेक करते है हमारे डिस्कॉर्ट के चैनल पे यहाँ पे successfully एक message आ गया है पैबली के नाम से क्योंकि हमने boat का नाम पैबली रखा था new league generated दो space दिये थे that's why इसके नीचे से name garymondo email address garymondo6778gmail.com और phone number जैसा कि हमने हमाँ पे map किया था means मैंने successfully integrate कर दिया है मेरे type form को discord से अब जब भी type form में कोई new form submit होगा तो automatically discord के इस channel पे इस तरीके का एक message आ जाएगा जिसने भी form submit किया उसका नाम उसका email address और उसका phone number ठीक है तो इस तरीके का automation मैंने set कर दिया है यह automation अब set हो चुका है आपको कुछ भी नहीं करना है है ना आब software करेगा यह जो process आपने करिए यह automatically software करेगा ना सिर्फ इन applications को पैबली connect के help से आप multiple applications को integrate कर सकते हो और automate कर सकते हो वह भी बिना किसी परेशानी के जाते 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 एक बात फिर से बता देता हूं कि इस video के description box में आपको एक link मिलेगा जो की होगा इसी workflow का आपको जाना है उस link पे click करना है और यह same workflow आप भी use कर पाए यहां दी गई link पर और आपको अगर पैबली connect की pricing जाननी है तो वह आपको यह दी गई link पर मिल जाएगी और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को like करना मत भूलेगा और हमारे channel को subscribe करना भी मत भूले तेंग तेंग।